असलाम अलेकूम आज हम बनाने जा रहे हैं मतन की एक ग्रेवी वाली डिश जिसको हमने पकाया है चनी के लाल के साथ यह बहुत ही ईजी और टेस्टी रेसिपी है तो इस रेसिपी को बनाने के लिए हमने लिया है 500 ग्राम जितना मतन और इसके अंदर हमें डालना है नमक और चिंचर गालिक चिली पेस्ट गया वी उसको अच्छंछे से एकफॉल और इसको अच्छे से मिक्स करना है और पांच गंटे के लिए इसे मेरिनेटा करना है अब हम तेल लेंगे वे कैन मे और इसके अंदर हमें ढालना है इसके अंदर हमें डालना है दालचीनी, लॉंग और इलाची और बेलेज इसे हम एक मिनिक तक भीन लेंगे अच्छे से हमने लिया है दो प्यास जिसकी मैंने प्योरी बना दी है इसे भी हम एड़ करेंगे और तक तक भूनेंगे जिब तक इसका कलर चीन हो जाए क्यूमिन सीद्स और जाइफल जाविंत्री थोड़ा थोड़ा ही लिया है वेने और इसके साथ धन्या पाउदर, जीरा पाउदर, लाल मिच पाउदर और हल्दी पाउदर इन सारे मसालों को हम एक साथ पीसेंगे और फिर हम डालेंगे और इसको अच्छे से हम भून लेंगे ताकि इसका कच्छा पंदूर हो जाए अब हम इसमें डालेंगे मैरिनेट किया हुआ मतन और मिक्स करेंगे अच्छे से और इसके बाद हम डालेंगे दो मीडियम साइज के चौट तमाटर इसको भी थोड़ी देर पकाएंगे यह मैंने लिए वर्फोस कप चने की डाल जिसको मैंने पिगो के रख दिया था यह भी डाल रेंगे अब हम इसे पानी डाल कर कुक करेंगे जब तक हमारा मतन गल न जाए मतन हमारा घल चुका है अब हम इसके अंदर लौकी डालेंगे जिसको हमने मूटा मूटा काट लिया है और इसे भी हम पकाएंगे अब यह पक के ररी है हमारा मतन इसे हम सर्फ करेंगे कुछ पुदीनों के पत्ते और नीमो के साथ आप इसे नान के साथ जिखा सकते हैं रोती के साथ दिखा सकते हैं यह बहुत इजी और टेस्टी रेसिपी है तो सबस्क्राइब करिए मेरे चैनल को और मेरे वीजिस को लाइक करिए और शेयर करिए अपने फ्रेंस और फैमिली मेंबर्स के साथ जज़ा के लग है